लेकिन हमारे साथ में छात्रा मौजूद है, आपका क्या नाम है? आपको बहुत बहुत बधाई।
मुस्कान तिवारी।
अच्छा, तो मुस्कान जी कैसा लग रहा है आप जो है टॉप टेन के अंदर आए, तो आपके जो फ्रेंड है कॉलेज में उनका क्या इम्प्रेशन है?
आ, बढ़िया लग रहा है हमारे कॉलेज में टॉप टेन में मेरी रैंक है और बाकी जो ऊपर मुझसे ऊपर है फर्स्ट सेकंड थर्ड उसमें भी सारी लड़कियाँ ही हैं।
अच्छा।
तो सबने बहुत अच्छा परफॉर्म किया और काफ़ी अच्छा रिजल्ट आया हम सब बहुत खुश हैं।
अच्छा, खुश है। कैसे क्या तैयारी की आपने? क्या आपको कोई आ, एक बोल सकते हैं कि जो मुश्किल सामने आती है पढ़ाई के समय भी, तो ऐसी कुछ किसका सामना करना पड़ा आपको?
मतलब एमबीबीएस की पढ़ाई कुछ ऐसी है कि अ, पहले तो ईयर नॉर्मल चल रहा होता है लेकिन जब एकदम से एग्ज़ाम का स्केड्यूल आ जाता है तो फिर अ, मतलब काफ़ी मुश्किल हो जाती है सबको डर लगने लग जाता है कैसे पास होंगे क्योंकि बाकी सारे एग्ज़ाम्स में थर्टी थ्री परसेंट से पास होते हैं और हमारे एग्ज़ाम में फिफ्टी परसेंट लाने होते हैं। मतलब अगर हंड्रेड मार्क्स का पेपर है तो आपको फिफ्टी मार्क्स लाने हैं तब जाके आप पास होंगे। तो जैसे स्केड्यूल आ गया था हम सब भी काफ़ी डर गए थे। फिर ऐसा कि स्केड्यूल आने के बाद दिन रात मतलब बस पढ़ाई और कुछ नहीं करना होता है। हर वक्त हर बच्चा यही कर रहा होता है क्योंकि पास होना होता है सबको। फिर मेरे सारे पेपर मतलब ऐसे ही मैंने वो करे रा, रात में मतलब काफ़ी देर तक पढ़ती थी दो तीन घंटे ही सोती थी। एफएमटी का जो लास्ट पेपर था उसमें तो सिर्फ रात में एक घंटा सोई थी।
अच्छा,
बाकी पूरी रात पढ़ा था तो उसमें काफ़ी अच्छे मार्क्स भी हंड्रेड में से एटी मार्क्स आए उस सब्जेक्ट में।
यानी काफ़ी बोल सकते संघर्ष करने के बाद में आज ये रिज़ल्ट आया है, ऐसा बोल सकते हैं।
हाँ ऐसा कह सकते हैं हाँ।
क्या परिवार वालों का क्या इम्प्रेशन है?
आ, सब खुश है वो तो हमेशा ज़्यादा ही एक्सपेक्ट करते हैं कि थोड़ा और बढ़िया करो अच्छा करो। खुश है इस बार रिजल्ट से काफ़ी।
अच्छा, आपका जब रिज़ल्ट आया तो आपने पहली बार किसको बताया?
मैं फैमिली ग्रुप में जो फैमिली का ग्रुप है उस पर मैसेज डाला था कि वो रिजल्ट आ गया मैं पास आ गया हाँ।
अच्छा, उसी में मैं। अच्छा, तो अब क्या उन युवाओं को, आपकी हम उम्र लड़कियों को, लड़कों को क्या संदेश देंगे आप?
आ, मैं बस यही संदेश देना चाहूँगी कि मतलब कोई भी चीज़ मुश्किल या नामुमकिन नहीं होती है बस आप एक बार ठान लो। अगर मतलब मन में सोच लिया कि करना है तो वो फिर हो जाता है।
अच्छा, हो जाता है।
हाँ।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया, हमारी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। तो आपने देखा किस तरीके से जो है लड़की आगे आ रही है, उसी भी की एक झलक बुरहानपुर की बेटी है मुस्कान तिवारी, उन्होंने बताया है कि किस तरीके से जो है इनका रिजल्ट आया है, कितनी जो इनकी कहानी थी हमने आपको बताया। तमाम बड़ी खबरों के लिए बने रहे BNC News के साथ। अपने कैमरा सहयोगी अनस के साथ मैं दानिश अता खान, बीएनसी मीडिया, बुरहानपुर।